Hello friends, welcome to my YouTube channel Sonam's kitchen corner में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं U.P. की मशहूर हलवा, जो हमारी गर्मियों में दिमाग को एकदम ठंडा बना कर रखता है। चलिए इसको हमने आज एक बहुत सिंपल तरीके से बनाया है। आप इसको एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। देखिए, देखने में ही आपको लग रहा होगा एकदम कितना अच्छा परफेक्ट बना हुआ है। आप इसको बनाकर फ्रिज में एक हफ़्ते के लिए भी स्टोर कर कर रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। चलिए, अगर आप मेरे चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर करिएगा, जिससे कि वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। इसके लिए सबसे पहले हमने ये दो फ्रेश लौकी ली हैं। इस तरह से आप एकदम कच्ची लौकी को लीजिएगा, कोशिश करिएगा लौकी में बीज ना हो। इस तरह से हमने इसको धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया है। सबसे पहले हम इसके ऊपर से और नीचे से डंठल को निकाल कर अलग कर लेंगे, जिससे कि इसको हमें छीलने में कोई प्रॉब्लम ना हो। इस तरह से हमने दोनों लौकी के डंठल को अलग से काट कर निकाल दिया है। चलिए, और इसके बाद हमें इस तरह से लौकी को एकदम पतला पतला छिलका छीलना है, ज़्यादा मोटा छिलका नहीं छीलना है। इसी तरह से हम दोनों लौकी को छीलकर साफ़ कर लेंगे और लौकी को छीलने के बाद इसको हमें एक बार पानी से अच्छे से धो लेना है। देखिए, इस तरह से हमने लौकी को एकदम पतला पतला छिलका छीला है। दोनों लौकी को हमने इसी तरह से छीलकर साफ़ कर लिया है। एक बार इसको हम पानी से भी अच्छे से धोकर साफ़ कर लेंगे। चलिए, छिलके को हम साइड से हटा कर रख देते हैं। इसके बाद हमें धोने के बाद हमने एक बार तौलिए से पोंछ लिया था इसको, जिससे कि इसको हमें घिसने में कोई प्रॉब्लम ना हो। इस तरह से एक फैला हुआ बर्तन लेंगे। चलिए इसके बाद हमें लौकी के इस तरह से बीच से दो पार्ट कर लेनी है, जिससे कि हमें इसको घिसने में कोई प्रॉब्लम ना हो। देखिए, इस तरह से इसमें मोटी और महीन और एक बीच के साइज़ की तीन तरह की कद्दूकस है। हम इसमें आज मीडियम वाले साइज़ में कद्दूकस करेंगे। आप चाहें तो मोटे वाले में भी ग्रेट कर सकते हैं। इस तरह से हमें इसको एकदम बारीक बारीक महीन कद्दूकस कर लेना है। देखिए, इस तरह से हमें लौकी को अच्छे से घिस कर रख लेंगे। इस तरह से हमने सारी लौकी को घिस कर रख लिया है। घिसने के बाद हमें लौकी को ना ही धोना है और जो इसमें पानी होता है उसको भी हमें निकालना नहीं है। ऐसा नहीं है घिसने के बाद ये काली पड़ जाएगी। आप इसको घिसने के बाद तुरंत कुकर में डाल दीजिए, क्योंकि हमें इसको बॉयल करना है। पानी भी इसमें हमें डालने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि लौकी में ऑलरेडी पानी की मात्रा अच्छी होती है। इस तरह से आप एक फैला सा कुकर लीजिए और इसमें हम आधा गिलास दूध डालेंगे, जिससे कि जो हमारा लौकी का एकदम फ्लेवर है अच्छे से आएगा। दो से तीन विसलें आने के बाद पाँच मिनट के लिए हमें गैस को स्लो कर देना है।
जिससे कि हमारी लौकी अच्छे से पक जाएगी। देखिए, इस तरह से हमने लौकी को अच्छे से बॉईल कर दिया है और जो हमने इसमें दूध डाला था, उसका भी हमें आपको ऐसा लग रहा होगा हल्का हल्का खोए का टेक्सचर आ जाता है। चलिए, सबसे पहले एक कढ़ाई में इस तरह से हम लौकी को निकाल लेंगे, जो इसमें पानी या दूध की क्वांटिटी है, इसी में डाल देनी है, अलग से कुछ नहीं निकालना है हमें। गैस के फ्लेम को मीडियम रखना है और इसमें अब हम डालेंगे एक गिलास दूध और इसी के साथ इसको हमें अच्छे से पकाना है। गैस के फ्लेम को मीडियम रखिएगा। छोटे छोटे जो टिप्स होते हैं, इसके साथ आप अपनी रेसिपी को बनाइए, आपकी डिश एकदम परफेक्ट बनेगी। बीच बीच में हम इसको इस तरह से मैश करते जाएँगे, जिससे कि हमारा गाजर का हलवा बनता है। उसी तरह से इसको भी हमें पका लेना है। चलिए पाँच मिनट के बाद एक बार इसको हम देखते हैं। देखिए दूध के साथ जो इसका टेक्सचर आया है, कितना अच्छा लग रहा है देखने में। गैस के फ्लेम को हमें मीडियम रखना है, ना ज़्यादा हाई रखना है और ना ज़्यादा स्लो रखना है। सेम उसी तरह से पकाना है जिस तरह से हम गाजर का हलवा पकाते हैं। और बीच बीच में इसको अच्छे से प्रेस करते रहिए। अब इसमें हम एक कप चीनी डालेंगे। चीनी भी आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, आप कम या ज़्यादा मीठा जैसा पसंद करते हैं उस अकॉर्डिंग आप इसमें चीनी ऐड कर सकते हैं। इसको भी इसी के साथ अच्छे से मिक्स कर देते हैं। साथ साथ में जब चीनी दूध के साथ पकती है तो इसमें टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। इसी तरह से अच्छे से इसको पकने देते हैं और आप ध्यान रखिएगा बीच बीच में आपको इसे चलाते रहना है। देखिए कितना अच्छा इसका एकदम कलर आने लगा है, चीनी भी साथ में पक रही है। इसी स्टेज पर आकर हमें इसमें डालेंगे थोड़ा सा फ़ूड कलर, ग्रीन कलर का ये फूड कलर लिया है। आठ से दस बूंद इसकी हमें इसमें डालनी है, कलर ज़्यादा नहीं डालना है, क्वांटिटी इतनी रखनी है जिससे कि ये देखने में एकदम नेचुरल कलर लगे। ज़्यादा कलर ग्रीन डाल देंगे आप तो इसका कलर एकदम खिलकर नहीं आएगा, ऐसा नहीं लगेगा एकदम नेचुरल कलर बना हुआ है। ज़रा सा कलर हम इसमें और ऐड कर देते हैं क्योंकि हमें ये थोड़ा सा कम लग रहा था। इसी तरह से इसको आप अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लीजिए। जितना अच्छे से मिक्स करेंगे कलर उतना ही अच्छा इसमें एकदम खिल कर आएगा। और इसी तरह से स्लो गैस पर हमें इसे पका लेना है। आपको इसमें चीनी की या पानी की जो दूध की मात्रा थी इसको अच्छे से पकाना है, ऐसा नहीं हो इसमें थोड़ा गीलापन रह जाए जिससे कि हमारा हलवा ख़राब हो सकता है। इसी तरह से जब तक इसका एकदम पानी या दूध जो होता है सूख ना जाए उस तब उसी स्टेज पर हमें इसको पकाना है। देखिए आप देख सकते हैं अभी इसमें हल्की हल्की बबल्स हमारी आ रहे हैं। अभी इसको थोड़ा सा हम और पकाएंगे। एक कटोरी इसमें हमने फ्रेश मावा लिया है, इसको भी इसी के साथ मिक्स करेंगे। इस तरह से आप इसमें मावे को भी डालिएगा, आपको खाने में ये अलग ही टेस्ट देगा। इस तरह से इस गर्मियों में आप एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा, आपको लौकी का हलवा कैसा लगेगा और मुझे ज़रूर बताइएगा।
चलिए देखिए कितना अच्छा एकदम इसका कलर आ रहा है। इसी तरह से इसको भी हमें अच्छे से मिक्स करना है जब तक हमारी बबल्स सारे ख़त्म नहीं हो जाते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर करिएगा। और वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा। चलिए इस तरह से हम इसको अच्छे से पका लेंगे। एक से दो मिनट इसको हमें और चलाना है। इतने में ही हमारा U.P. का जो मशहूर हलवा है गर्मियों का, हमारा बनने वाला है। चलिए अब इसके बाद हमें क्या करना है, हलवे को पकने के बाद अच्छे से ठंडा होना देना है। देखिए आप इसकी देख सकते हैं ना, ये बिल्कुल हमारा एकदम पतला नहीं है, एकदम गाढ़ा हो चुका है। रखने के बाद ये और अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। चलिए अब इसको हमें पूरी तरह से ठंडा कर लेना है। चार से पाँच घंटे इसको आप अच्छे से छोड़ दीजिए। आप चाहें तो इसको ओवरनाइट भी रख सकते हैं। देखिए हलवा हमारा एकदम ठंडा हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे एसेंस, जो हमारी गर्मियों में दिमाग को एकदम तरोताज़ा और ठंडा रखता है। ये हमने केवड़े का एसेंस लिया है। अगर आपके पास नहीं है, आप इसमें खस का एसेंस भी डाल सकते हैं। आठ से दस बूंद इसकी हम इसमें डालेंगे, जो इसका एकदम फ्लेवर आता है। बस उसका तो आप टेस्टी नहीं पूछिए, एकदम खुशबू के साथ ही आपको खाने का मन करेगा। देखने, देखते ही आपको मन कर रहा होगा। और सोचिए जब इसके साथ इसमें जो स्मेल मिलती है उसके साथ तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा दुगना हो जाता है। बस इतना याद रखिएगा, ठंडा होने के बाद ही इसमें आप एसेंस को डालिएगा, गर्म में हमें बिल्कुल नहीं डालना है। इस तरह से हम इसको एक बाउल में निकाल कर फ्रिज में एयर टाइट डिब्बे में रख लेंगे, जिससे कि हमारा हलवा चार से पाँच दिन क्या एक हफ्ते भी कुछ नहीं बिगड़ेगा इसका। इस तरह से आप इसको ठंडा ठंडा फ्रिज में रख कर खाइएगा और मुझे एक बार ज़रूर बताइएगा आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। और इस पर हम थोड़े से डालेंगे ये खरबूजे की मिंगी, जो इसको देखने में और भी ज़्यादा अच्छा बनाएगी। इस तरह से इसको ऊपर से डालकर हम रख देंगे। आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। चलिए इसी तरह से आप मेरे चैनल पर आते रहिएगा और नई नई वीडियो को देखते रहिएगा।